नमस्कार, स्वागत है आप सभी का हरियाणा के मुख्य समाचार की ताज़ा बुलेटिन में। इस वीडियो में जानेंगे हरियाणा की टॉप टेन फटाफट ताज़ा खबरें। इन खबरों को जानेंगे विस्तार से। अगर आप हरियाणा के किसी भी ज़िले से इस वीडियो को देख रहे हैं तो वीडियो पर एक लाइक करते हुए वीडियो को शेयर ज़रूर करें। शुरू करते हैं हरियाणा के मुख्य समाचार की पहली बड़ी खबर से। तो हरियाणा में एक नया पश्चिम विक्षोभ होगा सक्रिय, इन इलाकों में होगी बारिश। तो 23 नवंबर को एक कमज़ोर पश्चिम विक्षोभ आ रहा है। उम्मीद है कि इस सिस्टम से थोड़े समय के लिए रुकेगा और कमज़ोर स्थिति में रहेगा। वास्तव में इसका अधिकांश प्रभाव केवल मध्य और ऊंचे इलाकों तक ही सीमित रहेगा, जबकि अधिकतम प्रभाव ऊंचे इलाकों पर होगा। निचले इलाकों में बनिहाल, श्रीनगर, पटनीटॉप आदि स्थानों पर हल्की बारिश भी देखने को मिल सकती है और इसका असर हरियाणा के ज़िलों पर भी देखने को मिल सकता है। ये बड़ी खबर है। पराली पर सुप्रीम कोर्ट की टिप्पणी का भाजपा प्रदेश अध्यक्ष ने किया स्वागत, कोर्ट के सामने आया यह आंकड़ा। तो भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष एवं सांसद नायब सैनी ने पराली जलाने से होने वाले प्रदूषण को नियंत्रित करने के लिए हरियाणा सरकार के प्रयासों पर सुप्रीम कोर्ट ने जो मोहर लगाई है उसका स्वागत किया है। प्रदेश अध्यक्ष ने कहा है कि पराली जलाने की घटनाओं में कमी आना मनोहर सरकार की नीतियां और प्रदेश के किसानों का जागरूक होना है। हरियाणा में अवैध शराब की बिक्री रोकने को लेकर हरियाणा पुलिस का धरपकड़ अभियान जारी, 444 हुई एफआईआर व 436 गिरफ्तार। पुलिस विभाग द्वारा अवैध शराब के खिलाफ चलाए जा रहे अभियान के तहत रोजाना अवैध शराब की बिक्री करने वाले खुर्दों की धरपकड़ करते हुए सख्त से सख्त कार्रवाई की जा रही है। इस अभियान के तहत 11 नवंबर से लेकर के 20 नवंबर तक 444 एफआईआर दर्ज करते हुए 436 लोगों की गिरफ्तारी की गई है। 29 फरवरी तक चंडीगढ़ प्रयागराज के बीच नहीं चलेगी ऊंचाहार एक्सप्रेस, 1 दिसंबर से 3 माह के लिए रद्द। सोनीपत रेलवे जंक्शन से रोजाना करीब चालीस हजार यात्री दिल्ली और अंबाला रूट पर ट्रेनों में सफर करते हैं। रेलवे ने कोहरे की वजह से प्रयागराज से चंडीगढ़ जाने वाली ऊंचाहार एक्सप्रेस गाड़ी नंबर 14217 को 2 दिसंबर से 1 मार्च तक रद्द कर दिया है। इसका संचालन 2 मार्च से किया जाएगा। इस ट्रेन का ठहराव सोनीपत रेलवे जंक्शन पर सुबह 5 बजे है। वहीं चंडीगढ़ से प्रयागराज जाने वाली 14218 को 1 दिसंबर से 29 फरवरी तक रद्द कर दिया गया है। इस ट्रेन का सोनीपत रेलवे जंक्शन पर शाम सात बजकर चवालीस बजे ठहराव होता है। अब दोनों ट्रेनों का संचालन 1 व 2 मार्च से किया जाएगा। ऐसे में सोनीपत से दिल्ली व अंबाला रूट पर आवागमन करने वाले यात्रियों को परेशानी का सामना करना पड़ेगा। विनेश को दी सुरक्षा लेने से परिजनों ने मना किया। प्रदर्शन के दौरान धमकी भरी कॉल आने की की थी शिकायत। हरियाणा के सोनीपत के खरखौदा के प्रताप कॉलोनी में रहने वाले अंतर्राष्ट्रीय पहलवान विनेश फोगाट की सुरक्षा में केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल के दो जवानों को भेजा गया, मगर परिजनों ने उन्हें लौटा दिया है। वर्तमान में विनेश बेंगलुरु में अभ्यास कर रही हैं। बताया जा रहा है कि प्रदर्शन के दौरान धमकी भरी कॉल आने की शिकायत दी थी, इसके चलते सुरक्षा के लिए जवान भेजे गए थे। हरियाणा के जींद के खड़गढ़ टोल के पास लगेगी 19 किसानों की प्रतिमा। पहलवान बजरंग पुनिया ने दी जानकारी। पहलवान बजरंग पुनिया ने कहा कि किसान आंदोलन के दौरान मौत का ग्रास बने 19 किसानों की खटकर टोल के पास प्रतिमा लगाई जाएगी ताकि भविष्य में इन किसानों के बारे में युवा पीढ़ी को पता चल सके। जो तीनों कृषि के काले कानून केंद्र सरकार ने बनाए थे, उन काले कानूनों को केंद्र सरकार को किसान आंदोलन के चलते रद्द करना पड़ा। 12 दिसंबर को खड़गढ़ टोल पर दूसरा किसान आंदोलन विजय दिवस मनाया जाएगा। किसानों का पंचकुला में तीन दिनी पड़ाव 26 से आंदोलन के लिए बनाएंगे रणनीति। संयुक्त किसान मोर्चा और शहीद भगत सिंह किसान यूनियन सहित विभिन्न संगठनों की संयुक्त बैठक कुरुक्षेत्र जाट धर्मशाला में हुई। इसकी अध्यक्षता अखिल भारतीय किसान सभा के पूर्व जिलाध्यक्ष कामरेड प्रताप सिंह ने की, जबकि शहीद भगत सिंह किसान यूनियन के अध्यक्ष अमरजीत सिंह मोहड़ी, जिला प्रधान संजू नंबरदार सहित कई किसान नेताओं ने संबोधित किया। कुरुक्षेत्र, अंबाला, यमुनानगर, कैथल के इमिग्रेशन सेंटर व पंचकुला के क्लब संचालक गैंगस्टरों के निशाने पर। गैंगस्टर काला राणा, गोल्डी बराड़, अनमोल बिश्नोई आदि दहशत फैला रहे हैं। इनके निशाने पर कुरुक्षेत्र, अंबाला, यमुनानगर, कैथल के इमिग्रेशन सेंटर संचालकों के साथ साथ पंचकुला के क्लब संचालक भी हैं, जहां ये कभी सोशल मीडिया पर वीडियो जारी कर रहे हैं तो कहीं अपने गुर्गों के जरिए फिरौती मांग रहे हैं। हरियाणा में एक महिला सरपंच 25 नवंबर को प्रधानमंत्री से करेंगी संवाद, सभी जिलों से भेजे गए नाम। जल जीवन मिशन से होने वाले फायदे को लेकर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 25 नवंबर को देश के प्रत्येक राज्य से एक महिला सरपंच से संवाद करेंगे। इसके लिए प्रदेश के सभी जिलों से नाम भेजे जा रहे हैं। प्रदेश से एक महिला का चयन किया जाएगा जो प्रधानमंत्री से जल जीवन मिशन पर संवाद करेगी। ऐसे ही देश के प्रत्येक राज्य से नाम भेजे जा रहे हैं। हाईकोर्ट ने अमृतपाल सिंह के साथी दलजीत कलसी को दिया झटका, याचिका की खारिज। अमृतपाल सिंह के साथी सरबजीत उर्फ दलजीत कलसी की याचिका पर पंजाब सरकार ने जवाब दाखिल करते हुए दो टूक कहा है कि किसी के जीवन और स्वतंत्रता की रक्षा का संवैधानिक अधिकार अहम है, लेकिन इसके लिए राज्य की कानून व्यवस्था को दांव पर नहीं रखा जा सकता। सभी पक्षों को सुनने के बाद पंजाब हरियाणा हाईकोर्ट ने कलसी की याचिका को खारिज कर दिया। पानीपत में यूपी निवासी सीआरपीएफ जवान का यमुनानगर में मिला शव, कमर पर दुपट्टे से बंधे बैग में मिले पत्थर। सीआरपीएफ जवान का शव मंगलवार को पानीपत के सनौली के पास यमुना में मिला। वे पांच दिन पहले संदिग्ध परिस्थितियों में लापता हो गया था। कैराना यूपी पुलिस ने शव को यमुना से बाहर निकलवाया। पुलिस के प्राथमिक जांच में सामने आया है कि जवान आंध्र प्रदेश में हेड कांस्टेबल के पद पर तैनात था।
वह एक माह के अवकाश पर घर आया था। पुलिस ने शव को पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया है। राम रहीम की फरलो बनी राजनीतिक चर्चा का विषय, राजस्थान चुनाव में पड़ सकता है बड़ा असर। डेरा सच्चा सौदा के प्रमुख राम रहीम के फरलो पर आने का सीधा असर राजस्थान चुनाव पर देखने को मिल सकता है। डेरा सच्चा सौदा का बड़ा प्रभाव हरियाणा के साथ लगती राजस्थान बेल्ट में देखने को मिलता है। इसीलिए राजस्थान चुनाव के मद्देनजर राम रहीम को फरलो मिलना एक चुनावी चर्चा बन गया है। चुनावी तौर पर उसकी फरलो को देखा जा रहा है। हालांकि इस संबंध में डेरा प्रबंधन कुछ भी कहने से गुरेज करता नजर आ रहा है। तो जी हाँ, ये हैं हरियाणा के मुख्य समाचारों की ताज़ा बुलेटिन। धन्यवाद। जय हिंद।